चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों में आदिशक्ति माता दुर्गा के उन नौ रूपों का भी पूजन किया जाता है। माता के इन नौ रूपों को नवदुर्गा नाम से जाना जाता है। शैलपुत्री माता का पहला रूप, माँ दुर्गा को सर्वप्रथम शैलपुत्री के रूप में पूजा जाता है। हिमालय के घर पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण उनका नामकरण शैलपुत्री हुआ। इनका वाहन वृषभ है, इसीलिए ये देवी वृषारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती है। इन देवी ने दाएं हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है, बाएं हाथ में कमल सुशोभित है। ये देवी प्रथम दुर्गा है, यही सती के नाम से भी जानी जाती हैं। नवरात्र पर्व के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी इन्होंने। इस कठिन तपस्या के कारण इस देवी को तपश्चरणी यानी ब्रह्मचारिणी नाम से अभिहित किया गया। नवरात्रि के दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी की आराधना विद्यार्थियों को जरूर करनी चाहिए। इस दिन पीले या सफेद वस्त्र पहनकर पूजा करनी चाहिए। माँ दुर्गा की तीसरी शक्ति का नाम चंद्रघंटा है। नवरात्रि उपासना में तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा का अत्यधिक महत्व है और इसी दिन उन्हीं की पूजा आराधना की जाती है। तृतीय शक्ति के रूप में विराजमान माँ चंद्रघंटा मस्तक पर चंद्रमा को धारण किए है। धार्मिक ग्रंथों में कहा गया है कि नवरात्रि के तीसरे दिन इनकी पूजा अर्चना भक्तों को जन्म जन्मांतर के कष्टों से मुक्त करके इस लोक और परलोक में कल्याण प्रदान करती है। नवरात्र पूजन के चौथे दिन कुष्मांडा देवी के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन अदाहत चक्र में अव्यवस्थित होता है। माँ दुर्गा अपने चतुर्थ स्वरूप में कुष्मांडा के नाम से जानी जाती है। नवरात्र के चौथे दिन आयु, यश, बल और ऐश्वर्य को प्रदान करने वाली भगवती कुष्मांडा की उपासना आराधना का विधान है। कुष्मांडा देवी सूरज के घेरे में निवास करती है, इसलिए कुष्मांडा देवी के अंदर इतनी शक्ति है जो सूरज की गर्मी को सहन कर सके। नवरात्रि का पांचवा दिन स्कंद माता की उपासना का दिन होता है। धार्मिक ग्रंथों ने स्कंद माता को मोक्ष के द्वार खोलने वाली माता और परम सुखदाई के रूप में पूजा जाता है। माँ अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति करती है। स्कंद माता की चार भुजाएं हैं और भगवान स्कंद की माता होने के कारण ही उन्हें स्कंद माता कहा जाता है। मान्यता है कि सूर्यमंडल में अधिष्ठात्री देवी होने के कारण उनकी मनोहर छवि पूरे ब्रह्मांड में प्रकाशमान होती है।
माँ दुर्गा के छठे स्वरूप का नाम कात्यायनी है। महर्षि कात्यायन के पुत्री के रूप में उत्पन्न होकर माता ने अश्विन कृष्ण चतुर्दशी को जन्म लेकर शुक्ल सप्तमी, अष्टमी और नवमी तक तीन दिन तक कात्यायन ऋषि की पूजा ग्रहण कर दशमी को महिषासुर का वध किया था। कात्य गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन ने भगवती पराम्बा की उपासना और तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि उन्हें पुत्री प्राप्त हो। तब माँ भगवती ने कात्यायनी के रूप में उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लिया। माँ दुर्गा की सातवीं शक्ति कालरात्रि के नाम से जानी जाती है। नवरात्रि के सातवें दिन माँ कालरात्रि की उपासना का विधान है। इस दिन साधक का मन सहस्रार चक्र में स्थित रहता है, इसीलिए ब्रह्मांड की समस्त सिद्धियों का द्वार खुलने लगता है। कालरात्रि की उपासना करने से ब्रह्मांड की सारी सिद्धियों के दरवाजे खुलने लगते हैं और तमाम आसुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारण से ही भयभीत होकर दूर भागने लगती हैं। माँ दुर्गा की आठवीं शक्ति का नाम महागौरी है। नवरात्र के आठवें दिन महागौरी की उपासना का विधान है। इनकी शक्ति अमोघ और सद्य फलदायिनी है। इनकी उपासना से भक्तों के सभी कलमेश धुल जाते हैं। माँ का ये स्वरूप आस्था, श्रद्धा और विश्वास रूपी श्वेत प्रकाश को अपने जीवन में धारण करते हुए अलौकिक कांति और तेज से संपन्न होने का संदेश प्रदान करता है। माँ दुर्गा की नौवीं शक्ति का नाम सिद्धिदात्री है। ये सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। नवरात्र पूजन के नौवें दिन इनकी उपासना की जाती है। धार्मिक ग्रंथों में कहा गया है कि भगवान शिव ने भी इस देवी की कृपा से ये तमाम सिद्धियां प्राप्त की थीं। इस देवी की ही कृपा से शिव जी का आधा शरीर हुआ था। इसी कारण शिव अर्धनारीश्वर नाम से प्रसिद्ध हुए। चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों में आदिशक्ति माता दुर्गा के इन नौ रूपों का पूजन किया जाता है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे YouTube चैनल को subscribe करना न भूलें।